Hello guys, welcome back my YouTube channel D P M academy पर आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहां पर एक जो CRYTO करेंसी की जो बहुत बड़ी जो अपडेट है वो कहीं ना कहीं यहां निकल के सामने आ रही है। तो आज वो अपडेट को मैं आप लोगों के सामने यहां पर दिखाने वाला हूं कि आखिर में ये क्या अपडेट है, क्या CRYTO करेंसी का जो इस सेशन जो है दो हज़ार बाईस का जो बजट है बिल को लेकर के वो क्या पेश होने वाला है, इन सारी बातों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। और जो दो हज़ार बाईस का जो बजट सेशन है हमारे CRYTO बिल को लेकर के, उसमें सबसे बड़ी जो अपडेट है या सबसे बड़ी जो जानकारी निकल के सामने आ रही है वो क्या रीजन हो सकता है, उस बिल में क्या सबमिट किया जाना चाहिए, वो सारी अपडेट को हम यहाँ से आज आपके सामने यहाँ कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये ज़रूर कर ले, जिससे कि ये जो भी अपडेट्स आती है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए मैं चलता हूं अपने क्रोम ब्राउज़र पर। यहाँ पर आपको भली भांति दिखाई दे रहा होगा कि जो हमारा बजट है दो हज़ार बाईस और तेईस, इसमें सबसे बड़ा जो मेन रीजन है वो क्या है। जो बजट दो हज़ार बाईस तेईस crypto startup seek tax clarity fintech firms want shop. यहाँ पर एक सबसे बड़ी जो अपडेट है वो है टैक्स को लेकर के। इसमें दो हज़ार बाईस और तेईस का जो बजट बिल का है CRYTO को लेकर के, इसमें सबसे बड़ा जो मेन मुद्दा रहेगा वो रहेगा टैक्स और जी एस टी को लेकर के। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ ले चलता हूँ खास खबर की ओर। तो यहाँ ये जो आप जानकारी है पच्चीस जनवरी दो हज़ार बाईस की है, जो कि यहाँ पर लास्ट अपडेट दिया हुआ है। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो बेंगलुरु विथ the दो हज़ार बाईस union budget around the corner. तो यहाँ दो हज़ार बाईस के जो केंद्रीय बजट के साथ India's crypto and fintech sector are seeking tax clarity and sops from the government as they look to grow further in the coming year. तो यहाँ पर क्या होने वाला है आज हम बात करने वाले हैं। जो भारत का CRYTO और फिनटेक क्षेत्र सरकार से कर यानी इनकम टैक्स स्पष्टता और छूट की मांग कर रहे हैं, क्योंकि वे आने वाले वर्ष और बढ़ने की उम्मीद कर रहे हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि जो बिल है जो हमारा दो हज़ार बाईस का है वो इस साल ना आके हो सकता है दो हज़ार तेईस में आ जाए, ऐसा अभी यहाँ पर स्पष्टीकरण नहीं है। तो both sector have witnessed record growth since the onset of the pandemic, according to a recent report from industries body. तो यहाँ पर महामारी की जो शुरुआत के बाद से दोनों क्षेत्रों में रिकॉर्ड वृद्धि देखी गई है। यहाँ आपको पता है जब कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ दो हज़ार बाईस में, तो यहाँ पर CRYTO इंडस्ट्रीज में बहुत सारे लोगों का यहाँ रुझान बढ़ा और CRYTO MARKET में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी वृद्धि देखने को मिली है। तो दोस्तों यहाँ पर और हम बात करेंगे एंड CRYTO करेंसी एक्सचेंज जो WazirX the crypto tech industries grew thirty nine percent over few years, तो seventy four point two million in first year two thousand one and is expected to grow to two hundred forty-one million by two thousand thirty. There are close to two hundred thirty startup in India's crypto tech space, the report said. तो यहाँ जो महामारी की शुरुआत के बाद से दोनों क्षेत्रों में रिकॉर्ड वृद्धि देखी गई है। जो उद्योग निकाय नैसकॉम और CRYTO करेंसी जो एक्सचेंज है जैसे वजीरेक्स की एक हालिया जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अनुसार जो CRYTO टेक उद्योग वित्त दो हज़ार ग्यारह में पाँच वर्षों में दो हज़ार ग्यारह में से लेकर अभी तक पाँच वर्षों में उनतालीस परसेंट से बढ़कर चौहत्तर पॉइंट दो मिलियन डॉलर यहाँ पर हो गया है। और देखा जाए दो हज़ार तीस तक दो सौ इकतालीस मिलियन डॉलर तक बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। जो हालांकि अभी जो वजीरेक्स की तरफ से जो रिपोर्ट आई है, भारत में दो सौ तीस के करीब स्टार्टअप हैं, CRYTO टेक स्पेस रिपोर्ट में ये कहा गया है। तो दोस्तों यहाँ आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किस प्रकार से जो CRYTO करेंसी इंडस्ट्रीज है ये कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा एक इंडस्ट्रीज बन चुका है और यहाँ पर CRYTO बिल को लेकर के किसी प्रकार से कोई अभी फ़िलहाल नई अपडेट ऐसी नहीं है कि CRYTO को बैंड के बारे में यहाँ एक भी स्पष्टीकरण सामने नहीं आया है और ना ही ऐसा होगा। जो भी होगा CRYTO बिल में केवल और केवल जी एस टी और इनकम टैक्स के रिगार्डिंग इसको रेगुलेटेड किया जाएगा। तो आइए हम थोड़ा सा और आगे की ओर चलते हैं और हम देखते हैं कि as for fintech digital transaction on the Unified payment interface U P I have increase to four point five billion transaction from about one billion at the start of the pandemic induced lockdown in April दो हज़ार बाईस। दोस्तों यहाँ पर जो फिनटेक के जरिए जो unified payment interface U P I पर डिजिटल जो लेन देन अप्रैल दो हज़ार बाईस में जो महामारी थी कोविड नाइन्टीन से प्रेरित लॉकडाउन की शुरुआत में लगभग एक बिलियन से बढ़कर चार पॉइंट पाँच बिलियन हो गया है। ये कहीं ना कहीं लोगों को अब समझ में आ गया है कि जो फिजिकल लेन देन था वो कहीं ना कहीं अब डिजिटल लेन देन की ओर बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ ये जो क्रिप्टो करेंसी इंडस्ट्रीज है ये सारा का सारा ब्लॉकचेन पर ये काम करती है और ब्लॉकचेन एक ऐसा ब्लॉक प्लस चेन एक ऐसा डेटा है कि जो हमारे नई टेक्नोलॉजी पर बहुत अच्छा वर्क कर रही है। तो दोस्तों यहाँ आपको बिल्कुल भी चिंतित नहीं होना है और आप बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें आपको बहुत अच्छी खास खबर आपको मिलने वाली है। अब यहाँ पर दिखा लिखा है कि crypto companies want clarity on tax. यहाँ CRYTO कंपनियों पर जो टैक्स है वो स्पष्टता चाहती हैं उस पर। तो the crypto currency space which has been the spotlight over the past year has been suffering due to the lack of regulation and clarity on taxation. There is widespread confusion among crypto firms on matters of indirect tax and the G S T. तो दोस्तों यहाँ पर जो रेगुलेशन है या CRYTO बिल को लेकर के जो भी बातचीत की जा रही की जा रही है वो केवल और केवल यहाँ पर टैक्स और जी एस टी, यहाँ सभी लोग इसमें पूरे जो CRYTO एक्सचेंज है वो इसमें अपनी सहमति दे रहे हैं कि रेगुलेशंस में ऐसा होना चाहिए, इसमें हम अपनी सहमति देते हैं और ये कहीं ना कहीं इन लोगों के लिए ये बहुत अच्छी, ये हमारी गवर्नमेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों इस पर हम थोड़ी सी और आपको थोड़ी हिंदी में जानकारी देना चाहेंगे। जो CRYTO करेंसी स्पेस जो पिछले एक साल से सुर्खियों में है, नियमों की कमी और कराधान पर स्पष्टता के कारण पीड़ित है। अप्रत्यक्ष करों के मामले में CRYTO फर्मों के बीच जो व्यापक भ्रम है और CRYTO करेंसी की खरीद और बिक्री पर जी एस टी का प्रभाव है। नेस्कॉम कॉम के अनुसार भारत में खुदरा निवेशकों ने CRYTO परिसंपत्तियों में छह दशमलव छह बिलियन का निवेश किया है, जिसके दो हज़ार तेईस तक बढ़कर ये पंद्रह दशमलव पाँच बिलियन डॉलर होने का अनुमान लगाया जा रहा है।
तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि ये कितना बड़ा एक मार्केट बन चुका है। तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों के लिए बहुत अच्छी ये गुड न्यूज़ है। तो दोस्तों यहाँ बिल्कुल भी आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो हमारा क्रिप्टो एक्सचेंज वजीरेक्स है ये पचास करोड़ बाय the G S T, यहाँ पर जो हमारा वजीरेक्स है फ़िलहाल में पचास करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया था मुंबई की तरफ से, मुंबई की गवर्नमेंट की तरफ से वजीरेक्स पर पचास करोड़ का जीएसटी लगाया गया। तो दोस्तों यहाँ और भी कॉइन स्विच है, कुबेर है, बायो कॉइन है और यूनो कॉइन सहित कई अन्य क्रिप्टो प्लेटफॉर्म की जीएसटी इंटेलिजेंस महानिदेशालय द्वारा कथित तौर पर कर चोरी के लिए जांच की जा रही है। इन पर इन्होंने कहीं ना कहीं जो टैक्स की जो चोरी की है इनके ऊपर एक जांच कमेटी जांच कर रही है। और जो जीएसटी है तो ये ईडी ने बताया कि क्रिप्टो प्लेटफॉर्म इन फर्मों द्वारा अपनाए गए विभिन्न बिजनेस मॉडल पर लागू करों पर भ्रम के कारण बड़े पैमाने पर जीएसटी की सही राशि का भुगतान करने में विफल रहे हैं। ईडी ने पहले यह भी बताया था कि सरकार ने वरिष्ठ कर सलाहकारों की राय मांगी है कि क्या व्यापारिक क्रिप्टो करेंसी से अर्जित आय को पूंजीगत लाभ के बजाय व्यावसायिक आय के रूप में माना जा सकता है या नहीं। और दो हज़ार इक्कीस में जो वित्त मंत्री सीतारमण का जो एक बयान आया था उसमें एक रिपोर्ट आई थी जो राज्यसभा को बताया गया था कि वर्तमान आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में कोई अलग धारा या प्रावधान विशेष रूप से क्रिप्टो एक्सचेंजों द्वारा अर्जित आय पर कर की दर, प्रयोज्यता और कर संग्रह से संबंधित नहीं है। हालांकि क्रिप्टो एक्सचेंजों द्वारा अर्जित करों पर आय अधिनियम के अध्याय चार के तहत ट्रेड बिजनेस या प्रोफेशन के तहत कर लगाया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर सारी की सारी जो अपडेट्स है मैंने आपको यहाँ पर दे दी है। तो ये आप देख सकते हैं कॉइन डी सी एक्स है, कॉइन स्विच है, ये सारे इनके ऊपर अभी जीएसटी और टैक्स के रिगार्डिंग यहाँ पे इनके ऊपर अभी जांच चल रही है। तो दोस्तों I hope video आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।